आज के जन्मे जातक सुन्दर, आशावादी, धन और एश्वार से युक्त, विनम्र और दयालू प्रवृति के होते हैं ऐसे जातक अत्यधिक सासी, फुर्टीले, जिड़ इच्छा सक्ती वाले और उच अभिलासी होते हैं ये अत्यधिक भावावेश में आने वाले कला और संगीत के प्रेमी और नेतित करने वाले भी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा, शनी और मंगल की स्थिति अनकूल रही तो पूर सफल होंगे चंद्रमा आज भी पूरे दिन मकर राशी में ही चलते रहेंगे रात्री नौ बजे के बाद कुम्भ राशी में प्रवेश करेंगे मेंश राशी के जातकों के लिए अपने कारिच छेतर में अत्यथिक उत्साह और दिढ़िछा सक्ती बनी रहेगी आथिक लाव और उसे सम्मंदित विगल्पों के नए मार्ग का स्रिजन होगा हाला कि कारिच छेतर में गती आएगी और नई कार वियोजनाओं का उद्देश पूरा होगा साजेदारी के कामों में लाब मिलेगा बच्चों से सम्मंदित मामलों में सुछ समाचार मिलेंगे और आपने स्वास में बिद्धी होगी शिक्चा प्रतियोगिता के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा और सफलता मिलेगी मगर कुछ कामों में रुकावट की संभावना भी बनती है और बुजुर्गों के स्वास की चिंता बनी रहेगी ब्रिश राशी वाले जातकों के खर्च करने की प्रवरित्ती बनेगी कारे छेतर में आ रही रुकावटों में सुधार होगा और आथिक लाव के नए विकल्कों की योजना बनेगी धार्मिक भावना में ब्रिद्धी योगी और परिवार के प्रती सामन्जस बिठा कर चलने की मानसिक्ता में विकास होगा कारे छेतर में समझोता वादी द्रिश्टिकोंड लावडायक रहेगा और काफी हद तक आप अपने प्रयासों और बुद्धी कोसों से सारे कारकों को नियंत्वित करने में सफल रहेगे अधिकारियों का सहियोग बना रहेगा मगर शाम का समय आजी विका को और बल देगा बच्चों से संबंधित मामलों में कोई सुभ समाचार मिल सकता है विद्याथियों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा सफलता संभावित है मित्वन राशी वाले जातकों के लिए स्वास संबंधी जटिलताओं का दौर जारी रहेगा कारे छेत के प्रती महत्कूल दिशा निर्देश मिल सकता है और आय संबंधित संसाधनों के सुद्रिठ करने की प्रवित्ती बनी रहेगी संबंधित मामलों में अंचाही यात्रा के भी संभावना बनती है और अपने अधिकारियों का दिशा निर्देश कायम रहेगा साथ में बड़े बुजुर्गों की सहभागिता और भाईयों का सहयोग भी कायम रहेगा साम का समय धार्मिक भावना बढ़ाने वाला होगा और आशिक सहयोग बना रहेगा मिद्याथियों के लिए आज का दीन अनकूल रहेगा सिक्षा प्रद्योगिता में सहयोग और सफलता मिलती जाएगी करक राश के जातकों के लिए पारिवारी चिल्ता का दौर जारी रहेगा संतान संबंधी मामलों में खुशी महसूस होगी कारेशेट से संबंधीत विकास होगा और रुकावट की संभावना खत्म होगी मगर अपने स्वास्त के प्रती संविजन सीलता का संकेत मिलता है हाला कि अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा और कारेशेट के प्रती संतुष्टी का माहौल बना रहेगा मगर साम तक अचानक छोटी यात्रा का योग बनता है आर्थिक सहयोग बना रहेगा और सिक्षा प्रत्योगिता में मेहनत अधिक करनी पड़ेगी परिवार में सवहाद पुर्ण वादावरन बनाए रखने का प्रयास करना चाहिए सिंग रास के जातकों के पारिवारिक सुख संतुष्टी में कमी महसूस होगी कार छेतर में रुकावट की संभावना बनती है और स्वास सम्मंधि जटिलताओं का संकेत मिलता है आज चंद्रमा मंगल के नक्षतर में हैं और मंगल आपके भागे और सुख के कारक होकर छटमे भाव में बैठे हैं अता संभन्धित कामों में उतार चड़ाव की प्रवरित्ती बनी रहेगी हाला कि रुके वा अटके हुए काम संपाधित होंगे आर्थिक लाव सामाने रहेगा विद्याथियों के लिए आज का दिन मेहनत वाला होगा मगर सफलता मिल सकती है और साम के बाद का समय पारिवादिक सुख संतुष्टी को बढ़ाने वाला होगा और वैवाहिक प्रयास फलिबूत होंगे कन्या राशिके जातों के प्रयासों में गती आएगी ब्यावसाइक उन्नती के विकास की मानसिक्ता बनी रहेगी और संबंधित मामलों में आपकी सार्थक पहल जारी रहेगी महतुपूर्ण फैसले लाहुदायक सिध्ध होंगे नीजी निवेश के लिए आज का दिन उप्युक्त रहेगा मगर कुछ मामलों में सक्रियता और दिड़ इच्छा सकती प्रभावित हो सकती है स्वास संबंधि गड़बर्दी का संकेत मिलता है मगर आर्थिक प्रप्ष की अनुकूलता बनी रहेगी विध्यार्थियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा इच्छा नुसार उदेश की पूर्टी संभावित है तुला राशिवाले जातकों को नीजी सुक्सु विधाओं में विध्धी होगी साजेदारी के कामों में लाव मिलेगा और मित्र वरिष्टेदारों से आफिक सहयोग मिलता रहेगा हलाकि कारेशेद के प्रतिचिंता लगी रहेगी मगर आप उसका समाधान कुछ हासान प्रयासों के साथ निकाल लेंगे आज का समय आसंकाओं और दुस्चिंताओं से घिरा हुआ माना जा सकता है मगर आपकी कारेशेली में सुधार की जरूरत है रशनात्मा प्रयास जारी रखे विध्यार्थियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा नीजी संबंधों में निकटता आएगी और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्पूल रहेगा ब्रेश्चिक राश के जातकों के लिए स्वास संबंधी सुधार की मानसिक्ता बनेगी बिरोधी परास्थ होंगे और कारेशेत के प्रती सुधार एवं विकास की प्रवरित्ती बनी रहेगी चंद्रमा के मंगल के नक्षत्र में होने से आदमिश्वास उर्जा अस्तर और धन संबंधी मामलों में सहायता मिलेगी और कारेशेत के प्रती आ रही बाधां को सुल जाने में सफल रहेंगे संतान के दायत की पूर्ती होगी ववायक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा विद्याथियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा मगर सिक्षा प्रत्योगिता में प्रयास जारी रखें धनु राजिके जात्कों के साथ अनावस्चक वाद विबाद संभावित है कारिच शेत के प्रती विकास करने की प्रवरित्ती बनी रहेगी सासन सता वाधिकारियों से सहयोग मिलता रहेगा मगर अपनी उत्यजना और भावावेश को नियंतित करने की जरूरत है लगवग हर काम के प्रती आपकी सक्री भागेदारी सफलता दिलाएगी आठिक लाव के आउसर मिलेंगे मगर स्वास संबन्दी सावधानिया रखनी पड़ेंगी विद्यार्थियों के लिए आज का दिन अन्पूल रहेगा और सफलता हासिल होगी समय के अनुसार अपने आपको शारिरिक और मानसिक रूप से लचीला बनाना चाहिए मकर राशी के जात्कों के नीजी सुख और संसाधनों में बृध्धी होगी आठिक लाव के नए अउसर सामने आएंगे और साथी साथ नेत्वित करने की छमता और कला में विकास होगा कारिच शेत्र में नीजी संबंदों का सहयोग और अधिकारियों की भूमिका सहायक सिद्धोगी आकस्मिक आठिक लाव के अउसर संभावित हैं और व्यावसाइक योजनाओं के नए प्रस्ताव लाव दायक रहेंगे संबंदित मामलों में कुछ अतिरिक्त जिम्मेदारी का निर्वहन भी संभावित है संतान संबंदी अनुकूलता बनी रहेगी विद्याठियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्धोगा कुम्भरास के जातकों के लिए आज का दिन खर्चीला सावित होगा वाद विवाद संबंदी सावधानी रखनी चाहिए और नकारात्मक विचारों वाले दक्तियों से दूरी बना कर रखें नई कार्योजनाओं के विक्सित करने में सहायता मिलेगी मगर आठिक मामलों में सहयोग मिलता रहेगा और धन लाव के नए अवसर सामने आएंगे साजेदारी के कामों से भी लाव संबंदी विद्यातियों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा और सफलता मिल सकती है साम का समय अनावस्यक खर्च, भाग दोड़ और चिंता से रहत दिलाने वाला होगा मीन राशी वाले जात्कों के लिए आए संबंदी मामलों में सहयोग मिलेगा और लाव की इस्थिती मन मुताविक बनी रहेगी कार छेट से संबंदित मामलों में रुकावट और अर्चन को हल करने की प्रवरित्ती विक्सित होगी और विवादों को सुल्जाने के मामलों में सहयोग मिलेगा हाला कि अधिक्तर मामलों में आपके प्रयास सार्थक होंगे मगर मन में दुष्चिंताओं को विक्सित करने से रोकना होगा किसी महिला विशेस की प्रेरणा से मदद मिलेगी विद्याथियों के लिए आज का दिन उत्साह जनक महसूस होगा और सफलता की संभावना बनती है साम का समय खर्च और आए संबंधी मामलों में यात्रा के लिए संकेत करता है आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमस्चिवाए